नमस्कार, CLASS 6 एक्सरसाइज 2.3 हमारे पास क्वेश्चन 2 है। If the product of two whole numbers is 0, can we say that one or both of them will be 0? Justify through examples. कहने का मतलब यह है कि यदि टू नंबर्स को मल्टीप्लाई करके 0 आता है तो क्या हम कह सकते हैं कि उनमें से या एक या दोनों ही 0 होंगे? आइए हम कुछ उदाहरणों के हिसाब से देखते हैं। मान लीजिए पहला नंबर 0 है, दूसरा नंबर है 12, तो 0 को 12 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा 0। मान लीजिए दूसरा नंबर है 13, मान लीजिए पहला नंबर है 13 और दूसरा नंबर है 0, 13 को 0 से मल्टीप्लाई करेंगे तब भी आएगा 0। इसका मतलब चाहे पहला नंबर 0 हो दूसरा कुछ और हो तब भी आंसर 0 आ रहा है, पहला नंबर कुछ और हो दूसरा नंबर 0 हो तब भी 0 आ रहा है। इसी हिसाब से यदि दोनों ही नंबर 0 होंगे, पहला भी 0 दूसरा भी 0, तो 0 को 0 से मल्टीप्लाई करेंगे तब भी जो हमारे पास आंसर आएगा वो होगा 0। ठीक है बच्चों, इससे हमें यह पता चलता है कि कभी भी किसी भी नंबर को 0 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर 0 आएगा। यदि पहला नंबर 0 है दूसरा कोई और है तब भी, यदि पहला नंबर कुछ और है दूसरा नंबर 0 है तब भी, यदि दोनों नंबर 0 है तब भी। तो जब इन्होंने कहा कि can we say that one or both of them will be 0, या वन नंबर या वन नंबर या बोथ ऑफ देम, दोनों ही 0 होंगे अगर प्रोडक्ट 0 आ रहा है तो यस it is true. तो आप लिखोगे yes we can say that one or both of them will be 0। यही इसका उत्तर है। ओके बच्चों, आइए हम इसका थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। If the product of two whole numbers is 1, अब वो कहते हैं कि मान लीजिए टू होल नंबर्स के प्रोडक्ट का उत्तर है 1, तो can we say that one or both of them will be 1? Justify through examples. हमें देखना है कि क्या कोई एक नंबर 1 होने से 1 आएगा। मान लो पहला नंबर है 1, दूसरा नंबर है मान लो 19, तो इसका उत्तर क्या 1 आएगा? 1 मल्टीप्लाइड बाय 19, ये 1 के बराबर नहीं आया। मान लो पहला नंबर कुछ और है, जैसे मान लीजिए पहला नंबर है 7, दूसरा नंबर है 1, क्या इसको मल्टीप्लाई करके 1 आया? 7 1 दा 7 आया, 1 नहीं आया।
मान लीजिए पहला नंबर 1 है, दूसरा नंबर भी 1 है, तो इसको मल्टीप्लाई करके क्या आया, 1 मल्टीप्लाइड बाय 1 is 1। इससे हम क्या समझे कि इन्होंने कहा can we say that 1 और both of the numbers will be 1? नहीं, सिर्फ एक नंबर 1 होने से जो प्रोडक्ट है वो 1 नहीं आएगा। जैसे यहां तो सिर्फ एक नंबर 0 होने से ही प्रोडक्ट 0 हो रहा था, लेकिन यहां पर सिर्फ एक नंबर 1 होने से उनको मल्टीप्लाई करके 1 नहीं आ रहा। यहां पहला नंबर 1 था तो मल्टीप्लाई 1 करके 1 नहीं आया, दूसरा नंबर यहां 1 था, पहला नंबर कुछ और था तब भी 1 नहीं आया, तीसरा नंबर, तीसरे में पहला नंबर भी 1 है, दूसरा नंबर भी 1 है, तभी उनको मल्टीप्लाई करके 1 आया, राइट। तो हम क्या लिखेंगे इसमें, हम लिखेंगे no, we can not say that one or both of them will be 1, right. इससे हमें क्या पता चला, कभी भी दो नंबर्स का प्रोडक्ट 1 तभी आएगा जब दोनों ही नंबर 1 होंगे, ठीक है। कभी भी दो नंबर्स का प्रोडक्ट 1 तभी आएगा जब दोनों ही नंबर 1 होंगे, और कोई भी दो नंबर्स का प्रोडक्ट 0 आ सकता है, चाहे पहला नंबर 0, चाहे दूसरा नंबर 0, चाहे दोनों नंबर 0 हो। ओके बेटा, thank you.